नमस्कार छात्रों, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आपका मेरे YouTube channel Dutta reading point में। आज हम डिस्कस करेंगे क्लास नाइन्थ सामाजिक विज्ञान इतिहास यूरोप में समाजवाद एवं रूसी क्रांति के कुछ MCQ questions. अगर आप चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले आप इसे सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको सभी प्रकार के आपको MCQ question मिल सकें। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, रूस में संपन्न किसानों को क्या कहा जाता था? रूस में संपन्न किसानों को क्या कहा जाता था? तो सही आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कुलिक। क्या हो जाएगा आपका आंसर? हो जाएगा कुलिक। नेक्स्ट है, अप्रैल थीसिस किसने दी थी? तो ये थीसिस दी गई थी लेनिन द्वारा। रूस की संसद का क्या नाम था? तो इसका नाम था, आपके पास चार ऑप्शन है, नाम था ड्यूमा। मेंशेविकों के नेता कौन थे? तो सही जो आंसर होगा वो हो जाएगा आपका करंस्की। रूस के शासकों को क्या कहा जाता था? तो उनको कहा जाता था यहाँ पर ऑप्शन नंबर दो, जार। उन्नीस सौ सत्रह की रूस की क्रांति का आरंभ किस शहर से हुआ? तो ये आरंभ हुआ था आपका पेत्रोग्राद से। रूस में सामूहिक खेतों को क्या कहा जाता था? तो रूस में इसको कोल खोज के नाम से जानते थे। खूनी रविवार का संबंध रूस की किस क्रांति से है? खूनी रविवार का संबंध किस रूस किस क्रांति से आपको ये पता होगा। तो ये हो जाएगा आपका 1905 की क्रांति से। साम्यवादी विचार के संस्थापक कौन थे? तो ये जो हैं ये हैं आपके कार्ल मार्क्स। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, रूस में आर्थिक नीति की शुरुआत किसने की? तो ये शुरुआत की गई थी, ये की गई थी लेनिन द्वारा। सामूहिकरण का कार्यक्रम किसने शुरू किया? सामूहिकरण का कार्यक्रम किसने शुरू किया? तो ये किया गया था स्टालिन द्वारा। रूस में राजशाही का अंत किस क्रांति से हुआ?
तो ये हुआ था फरवरी 1917 की क्रांति से। रूस के शासक जार निकोलस टू का कब त्यागपत्र दिया, ने कब त्यागपत्र दिया? तो ये दिया गया था 2 मार्च 1917 को, ऑप्शन नंबर दो। रूसी गृह युद्ध में बोल्शेविकों के समर्थकों को किस नाम से बुलाते थे? तो ये बुलाया जाता था ऑप्शन नंबर ए, रेड्स के नाम से। रूसी इतिहास में किस तिथि को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो ये जो मनाया जाता है ये है आपका ऑप्शन नंबर तीन, बाईस फरवरी। प्रथम विश्व युद्ध कब शुरू हुआ? आप इसको जानते हैं। तो सही जो आंसर होगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर दो, उन्नीस सौ चौदह से उन्नीस सौ अठारह के बीच में प्रथम विश्व युद्ध हुआ। तो ये थे आपके कुछ MCQ question. इसके बाद हम टर्म वन के पूरे एक बार क्वेश्चन कर लेंगे ताकि आपको एग्जाम में बहुत ईजी हो जाए। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो आप अपने दोस्तों में शेयर करें। धन्यवाद।